Hey everyone, let's talk about all musical instruments name in English and Hindi. तो नंबर वन है इस तरह के डमरू, और डमरू को इंग्लिश में कहते हैं pellet drum, pellet drum. Next है बांसुरी, जिसे हम मुरली भी कहते हैं, मुरारी भी कहते हैं, बंसी भी कहते हैं। इसे इंग्लिश में कहेंगे फ्लूट, फ्लूट। नेक्स्ट है शहनाई, जो शादी वगैरह में बजते हैं, उन्हें हम इंग्लिश में कहते हैं क्लैरिनेट, क्लैरिनेट। नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट है ढोलक या फिर ढोल, जिसे इंग्लिश में कहते हैं ढोलक भी हम इसे इंग्लिश में कह सकते हैं या फिर इसे टॉम टॉम कहते हैं, टॉम टॉम। नेक्स्ट है तबला, और तबला को इंग्लिश में कहते हैं tabor, tabor, T A B O R, tabor. और नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट इज़ ड्रम, इसे इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही हम ड्रम कहते हैं, ड्रम। वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, इसे कहते हैं बीन, बीन, और इंग्लिश में कहेंगे पुंगी, पुंगी। और नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट इज़ हारमोनियम, और हारमोनियम को इंग्लिश में भी हम हारमोनियम कहते हैं। देन बीना, बीना को इंग्लिश में कहते हैं harp, H A R P, harp, और यहाँ पर साइलेंट होता है, harp. Next one is सीटी, सीटी को इंग्लिश में कहते हैं whistle, whistle. Then this is शंख, और शंख को कहते हैं इंग्लिश में conch, C O N C H, conch. Next instrument है इकतारा, और इकतारा को हम इंग्लिश में कहते हैं वन स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट, क्योंकि इसमें एक तार लगा, लगी हुई होती है। नेक्स्ट है सारंगी, इस तरह जो सारंगी दिखती है उसे हम कहते हैं स्ट्रिंग्ड इंस्ट्रूमेंट, और इस तरह की जो सारंगी होती है इसे हम इंग्लिश में कहते हैं violin, violin. Next instrument is sitar, इसे इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही हम सितार कहेंगे, sitar. Next one is piano, और पियानो को भी हम इंग्लिश में पियानो ही कहते हैं और हिंदी वर्ड भी इसका पियानो ही होता है। नेक्स्ट है गिटार, गिटार भी एक ऐसा म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है जिसे हिंदी में भी हम गिटार कहते हैं और इंग्लिश में भी गिटार कहते हैं। इसे कहते हैं बुलबुल तरंग, बुलबुल तरंग हिंदी में, और इंग्लिश में कहेंगे बैंजो, बैंजो।
This instrument is called काष्ठ तरंग इन हिंदी और इन इंग्लिश जाइलोफोन जाइलोफोन। इसे हिंदी में कहते हैं मसक बाजा और इंग्लिश में कहेंगे bagpipe bagpipe. Our next instrument is sarod. इसे हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही हम सरोद कहते हैं, सरोद। नेक्स्ट है नगाड़ा, जो शादियों वगैरह में नगाड़े बजते हैं उन्हें हम इंग्लिश में कहते हैं ड्रम ड्रम। नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट है ये मुंह का बाजा, जिसे हम मुंह से बजाते हैं, इसीलिए इसे इंग्लिश में हम हारमोनिका या फिर माउथ ऑर्गन कह सकते हैं। नेक्स्ट है ये डफली या फिर खंजरी, इसे डफली भी कहते हैं और खंजरी कहते हैं। इंग्लिश में कहेंगे टैम्बरीन टैम्बरीन। इसे कहते हैं झाल या फिर मंजीरा, झाल या फिर मंजीरा, और इंग्लिश में कहेंगे cymbals cymbals. This one is called bhopu in Hindi and in English we will called horn horn. Next है बिगुल बिगुल जिसे इंग्लिश में कहते हैं क्लैरियन क्लैरियन। नेक्स्ट है घंटा, और घंटा को इंग्लिश में कहते हैं बेल बेल। और ये जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आपको दिख रहा है इसे कहते हैं मरचंग या फिर यहूदी सारंगी। It means in English Jew's harp Jew's harp. Next है चोंगा चोंगा जिसे इंग्लिश में कहेंगे लाउड स्पीकर लाउड स्पीकर या फिर हॉर्न, लाउड स्पीकर या फिर horn. So that is it for today's video guys. If you find this video useful and informative, then please hit the like button and also subscribe to my channel. Thanks for watching.